एक परिंदा कितना भी आसमान की ऊंचाइयों में उड़ ले, शाम को घर ही लौट के आता है। एक ऐसी जगह जहां सुकून मिलता है। हमारे लिए भी वो घर ही है। हम बहुत कोशिश करते हैं उसे सजाने और संवारने के लिए। इसी journey में हम एक दूसरे से सीखते भी हैं, क्योंकि हर किसी का घर को सजाने का, संवारने का तरीका अलग है। नमस्ते and welcome back to rebounceagain. अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर हैं तो ये ज़रूर सुना होगा कि मैं फूड का जो वेस्टेज है उसको कम करने की अक्सर कोशिश करती हूँ। साबूदाना के जो बिना नमक वाले पापड़ होते हैं, उपवास वगैरह में यूज़ होते हैं, काफ़ी दिन के हो गए थे, अब नए बनने हैं तो पुराने को कैसे यूज़ करें। बिना नमक वाले हैं इसलिए आप किसी को दे भी नहीं सकते, वो खाएंगे ही नहीं, और ऊपर से नमक डालने पे वो नमक का अलग से ही टेस्ट आता है। तो इसके लिए आप इसको डीप फ्राई कर लीजिए और छोटे-छोटे पीसेस में तोड़ लीजिए। पीसिएगा मत, बुरादा बन जाएगा मसलने से। कढ़ाई में आप हरी मिर्ची, तेज पत्ता और हल्दी डाल के हल्का सा रोस्ट कर लीजिए। ये टूटे हुए पापड़ उसमें डाल के आप उसको फ्राई कीजिए। फिर अपने पसंदीदा मसाले जैसे कि चाट मसाला, काली मिर्च का पाउडर, जीरा पाउडर, गरम मसाला और नमक डालिए, मिक्स कीजिए। ये चीज़ें स्टेप बाय स्टेप डालिए, मतलब थोड़ा सा डालिए, मिक्स कीजिए और फिर डालिए। दो मिनट बस रोस्ट होने दीजिए, ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये ऑलरेडी डीप फ्राई है। उसके बाद इसको ठंडा हो जाने दीजिए और किसी एयर टाइट कंटेनर में भर दीजिए। इस तरह से आपकी बहुत ही टेस्टी नमकीन रेडी है। और एक तरह से ना जो चीज़ें ज़्यादा यूज़ की नहीं थी आपने उसको टेस्टी फॉर्म दे दिया है। सीखना तो ज़िंदगी भर चलता रहता है। छोटी-छोटी प्लानिंग कर लेने से हमें मैनेजमेंट बहुत अच्छे से आ जाता है। एग्जाम्पल के लिए अगर बहुत सारे कपड़े हैं जो मशीन में धोने हैं, डेली वेयर के और साथ ही बेडशीट, कौन से कपड़े पहले डालेंगे इसके लिए भी इवन प्लानिंग लगती है। मैं पहले बेडशीट डालूंगी, कारण यही है कि बेडशीट मेरे पास लिमिटेड होती है, जबकि जो कपड़े होते हैं वो थोड़े ज़्यादा होते हैं। दूसरा, बेडशीट ज़्यादा दिनों तक बेड पे थी, ऑलमोस्ट फिफ्टीन डेज तक, तो वो ज़्यादा गंदी है, फंगस लगने के ज़्यादा चांस हैं और साथ ही वो मोटी होती है तो सूखने में टाइम भी लगेगा। तो इसलिए मैं प्रेफर करूँगी कि उसको पहले धो के स्टोर कर दूँ, कपड़े कल भी डल सकते हैं। मेरे घर में हर चीज़ें लिमिटेड होती हैं, मैं कभी भी इम्पल्स बाइंग नहीं करती। जैसे कि मेरे घर में दो बेड हैं तो टोटल सिक्स बेडशीट हैं, एक एक बिछ जाती है, एक एक धुल के स्टोर हो जाती है और दो नई बेडशीट की कभी कोई ओकेजन है या गेस्ट आ गए तो उनके लिए मैं रेडी रखूं।
और सच ही तो है, जब चीज़ें कम होंगी तभी आप मैनेजमेंट करेंगे ना। अनलिमिटेड रिसोर्सेज में कैसा मैनेजमेंट, वहाँ इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। घर में छोटे बड़े बहुत सारे काम होते हैं जिनकी प्रायोरिटी अलग-अलग होती है। मुझे जो सबसे डिफ़िकल्ट काम लगता है और जिसकी हाई प्रायोरिटी भी है वो है किचन का काम। Most of the time kitchen में ही गुजरता है। सबसे इम्पॉर्टेंट कि मेरे घर में जो खाने का टाइम है वो फिक्स्ड है। कुछ हो या ना हो मुझे उस टाइम पे लंच और डिनर रेडी रखना पड़ता है। जैसे एग्ज़ाम में हमें सलाह दी जाती है कि जो सेक्शन सबसे ज़्यादा डिफ़िकल्ट लगता है पहले उनको फिनिश कर दीजिए, वैसे ही जिस काम से मुझे सबसे ज़्यादा डर लगता है वो मैं पहले फिनिश कर लेती हूँ। तो अगर 12:30 का लंच का टाइम है तो मैं कोशिश करती हूँ कि मेरी कुकिंग 12:15 तक हो जाए, किचन टाइडी हो जाए। और जब मैं किचन का काम कर लेती हूँ तो ऐसा लगता है मैंने कोई बहुत बड़ी जंग जीत ली है और दुनिया ना अपनी मुट्ठी में कर ली है। तो चलिए अब नेक्स्ट काम देखते हैं कि क्या है। इवनिंग में मैं अपनी क्लासेस में बिज़ी होती हूँ, इसलिए मैं ये फूड काउंटर रेडी रखती हूँ ताकि पतिदेव और बच्चे को अगर भूख लगे तो वो यहाँ से कुछ निकाल के मंच कर सकें। इसको मैं regularly almost every week organise भी करती हूँ। आज यहीं ऊपर के दो कैबिनेट क्लीन करने थे, तो पहले सोचा उसको क्लीन कर दें क्योंकि वहाँ की डस्ट नीचे आएगी तो फिर बाद में नीचे क्लीन किया जाएगा। इसमें से एक में मैं मिक्सर ग्राइंडर और टोस्टर वगैरह रखती हूँ। यहाँ पे क्लीनिंग के लिए बहुत सिंपल है, पहले डस्टिंग कर देती हूँ, लिक्विड डाल के अगर कुछ और गंदगी है तो उसको साफ कर देती हूँ और चीज़ों को वापस ऑर्गेनाइज कर देती हूँ। बहुत सारे कैबिनेट एक साथ नहीं लेती क्योंकि अगेन मुझे मेंटल प्रेशर नहीं चाहिए। ये पेंट्री वाला एरिया है जहाँ पे मोस्टली ड्राई फ्रूट्स और ब्रेकफास्ट का सामान रहता है। सेम प्रोसेस है, डस्टिंग और फिर लिक्विड डाल के स्प्रे कर देना। बॉक्सेस को जब मैं नीचे रखती हूँ तो उसी समय वाइप कर देती हूँ ताकि मुझे अलग से ना धोना पड़े। एक इंपॉर्टेंट टिप, जो जार खाली होते हैं उनको वॉश करके वहीं पे रखिए जहाँ वो रहते हैं, ताकि आपको पता भी रहे कि कौन सी चीज़ ख़त्म है। दूसरा, आपको अगली बार फिलअप करने के लिए इनको ढूंढना नहीं पड़ेगा। और एक और इम्पॉर्टेंट थिंग कि ये दो जगह ऑक्यूपाई नहीं करेंगे। टॉप टू बॉटम क्लीनिंग का एक फ़ायदा ये है कि ऊपर के कैबिनेट साफ़ करते समय जो डस्ट नीचे डिपॉजिट हुई है, नीचे का जब आप साफ़ करेंगे तो अच्छे से क्लीनिंग हो जाएगी। फूड काउंटर मैं वीक में एक बार क्लीन करती हूँ। उस समय मैं सिर्फ कपड़े से वाइप करके और चीज़ों को वापस ऑर्गेनाइज कर देती हूँ, अनवांटेड चीज़ें हटा देती हूँ। बट जब मंथली क्लीनिंग करती हूँ तो मैं यहाँ पे वॉल वगैरह अच्छे से स्क्रब करके प्रॉपर वॉश कर देती हूँ।
स्क्रबिंग से जो थोड़े बहुत हाथ के दाग वगैरह लगे हैं वो साफ़ हो जाते हैं। बस इलेक्ट्रिक स्विचेस हैं तो उसको थोड़ा सा ध्यान देना पड़ता है कि पानी उनके अंदर ना जाए। वाइपर चला देती हूँ, जिससे काउंटर टॉप बहुत अच्छे से क्लीन हो जाता है। दस मिनट के लिए छोड़ दीजिए ताकि वो ड्राई हो जाए। मेरे पास पेशेंस नहीं है तो मैं कपड़े से वाइप कर देती हूँ। और जब तक ये काउंटर टॉप ऑर्गेनाइज करूँगी, बाकी का क्लीन हो जाएगा। यहाँ पे इसके लाइनर वॉश के लिए गए हैं तो मैंने रैंडमली कुछ पिलो कवर्स यूज़ किए हैं as a liner. Food counter थोड़ा खाली है, बस एक दो दिन में स्नैक्स बन जाएंगे तो फिल हो जाएगा। और बस ये एरिया डन हो गया, मतलब 45 मिनट में सब कुछ। जहाँ पे फूड काउंटर है उसके आगे अगर आएंगे तो ये कप का स्टैंड है। अब पानी वाइप किया था तो इसके पास भी आया, ये एरिया भी थोड़ा गंदा हो जाएगा। हमेशा जब भी आप क्लीनिंग कर रहे हों एक 15 मिनट का बफर टाइम ज़रूर रखिए ताकि कुछ एरिया अगर रिलेटेड हैं तो वो भी क्लीन कर पाएँ आप। यहाँ पे कप वगैरह अच्छे से क्लीन थे, बस मुझे वॉल को ही वाइप करके चीज़ों को रीऑर्गेनाइज करना था। जब हम मेंटली और फिजिकली हेल्दी होते हैं तो काम करने में ऑटोमेटिक मन लग जाता है, लेकिन अगर मूड ख़राब है, किसी से बहस हो गई या तबीयत ख़राब है, तो उन सिचुएशन में हमें कुछ भी करने का मन नहीं करता। बाकी तो छोड़िए, खाने पीने का भी मन नहीं करता और हम मुंह लटका के बैठे रहते हैं। ऐसी सिचुएशन में मैं कहूँगी कि आप एक कप चाय या जो भी ड्रिंक आपको पसंद है वो लीजिए, अपने किसी फ्रेंड्स के साथ जो नियर बाई हो या फ़ोन पे बात कर लीजिए। लाइफ के वो मोमेंट याद कीजिए जो आपको खुशी देते हैं। कभी कुछ तो आपके साथ अच्छा हुआ होगा जो आपके चेहरे पे स्माइल ले आए। आसपास का जो काम है उसको पाँच मिनट के लिए, दस मिनट के लिए इग्नोर कर दीजिए। ऐसा कहा जाता है कि साफ़ सुथरा इन्वायरमेंट आपके मूड को अच्छा कर देता है। बहुत तो नहीं, जैसे अगर कचरा है तो झाड़ू लगा दीजिए, बस थोड़ा सा पाँच मिनट ही दे दीजिए। गुस्सा है, ऑब्वियसली दिमाग गर्म हो गया है, कहा भी जाता है कि अरे गुस्सा है ठंडी हो जा थोड़ा, मतलब बॉडी टेम्परेचर को आप मेंटेन रखिए। नहा लीजिए, नए कपड़े तो मैं नहीं बोलूँगी, साफ़ सुथरे और कंफर्टेबल कपड़े ही पहन लेंगे। पाँच मिनट का टाइम दे के अपना जो मॉर्निंग रूटीन है वो पूरा कर लीजिए, कंघी करके फ्रेश हो जाइए। बस इसी से आपका ना मूड लिफ्ट हो जाएगा और आगे के motivation के लिए किसी की बात सुनने की ज़रूरत नहीं है, आपको खुद ब खुद आ जाएगा। जब हम नाराज़ होते हैं तो मोस्टली हम खाना पीना छोड़ देते हैं। मानती हूँ कि आप नहीं खाएंगे, लेकिन घर वाले खाना नहीं मांगेंगे या किसी और को भूख नहीं लगेगी, ऐसा तो नहीं है ना। तो बहस करने से अच्छा है आप बेसिक सा खाना बना लीजिए, लेट it be दाल चावल। लेकिन नो सर्विस चलेगी क्या? लो सर्विस फिर भी लोग चला लेंगे।
बेसिक काम अगर आप छोड़ देंगे, at the end of the day कौन सफ़र करेगा? हम ही। कोई और आके काम करने वाला नहीं है, वो काम हमें ही निपटाने हैं। तो एक दिन अपनी ज़िंदगी का बर्बाद क्यों करना है? बस यही छोटे छोटे जो motivation है लाइफ में, हमें ना आगे बढ़ाते हैं। काम हम बहुत ज़्यादा कर लेते हैं, इतनी कि अपनी क्षमता से बाहर। एंड ऑफ द डे काम तो हो जाता है, लेकिन हम चिड़चिड़ाने लग जाते हैं थकावट की वजह से। बात सिंपल सी है कि जितनी साफ सफाई घर में ज़रूरी है, उतनी ही ज़रूरी घर की शांति है। तो अपना भी थोड़ा सा ख्याल रखिए ताकि हम प्यार से दो लफ्ज़ अपनों से बात कर सकें। बस इसी विचारों के साथ मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में बहुत ही जल्द। तब तक आप अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखते रहिए। Bye bye.